देखिए फ्रेंड, आपको कौन कौन सा पॉइंट आपको फॉलो करना है, यानी ट्रिक कैसे लगानी है 2023 के पेपर में, जो कि मैथ का है। Very very most important trick बता रहा हूँ। ये ट्रिक आपने फॉलो कर लिया ना तो गारंटी लेता हूँ 99% आपको मैथ में लाने से कोई नहीं रोक सकता है। तो इस प्रकार की पॉइंट को ना ध्यान से सुनना। सबसे पहला पॉइंट, सबसे पहला पॉइंट ये आता है, जो सवाल आता है उससे पहले करना है। जो भी प्रश्न आपको याद है, जो प्रश्न आपको आ, आ रहा है, उस प्रश्न को क्या करना है, सबसे पहले करना है। ये क्वेश्चन तो आपको समझ में आ गया। इसके बाद देखिए प्रश्न नंबर टू, यानी कि दूसरा पॉइंट क्या कर रहा है, जो सवाल में जो समझ में ना आ रहा हो प्रश्न, उसको क्या करना चाहिए, स्टॉप कर देना चाहिए, मतलब कि रोक देना चाहिए। जो प्रश्न हमें समझ में ही नहीं आ रहा है उस प्रश्न को क्या करना चाहिए, हमें स्टॉप कर देना चाहिए, यानी कि रोक देना चाहिए। ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया, पॉइंट नंबर टू। इसके बाद देखिए पॉइंट नंबर थ्री, जो प्रश्न नहीं आता है उसके जगह पर क्या फॉर्मूला यानी सूत्र लिखना है। जो भी प्रश्न आपको याद नहीं है उस प्रश्न के स्थान पर आपको एक काम करना है, यानी कि फॉर्मूला यानी कि सूत्र, सूत्र आपको क्या करना है, लिख करके आना है। लगभग लगभग चार नंबर की मार्क्स है, वहां पर आपको दो नंबर पक्का मिल जाएगा। तो ये क्वेश्चन जो है ना पक्का आने की संभावना रहेगा कि हमने चार नंबर की जगह पर दो नंबर का फॉर्मूला कर दिया तो दो नंबर पक्के मिलेंगे। लेकिन खाली नहीं छोड़नी है कॉपी, ये चीज़ ध्यान रखना, खाली बिल्कुल भी नहीं छोड़नी है कॉपी, आपको पूरी पूरी भर करके आनी है। ये चीज़ मैं बार बार बता रहा हूँ, ये चीज़ ध्यान से सुन लो, ठीक है। देखिए फ्रेंड पॉइंट नंबर फोर, जो प्रश्न आपने, जो प्रश्न आपने पढ़ा है बट वो एग्जाम पेपर में नहीं आया तो क्या करोगे आप, क्या करोगे उस समय? आपको लगेगा कि जो प्रश्न हमने तैयार किया है वो प्रश्न तो आया ही नहीं है, तो उसके स्थान पर क्या करना है, जो प्रश्न आपने तैयार किया है, जो भी प्रश्न आपने याद किया है तो सौ परसेंट उसको अप्लाई करना है। वो कहाँ पर अप्लाई करोगे मैं बता रहा हूँ, जो क्वेश्चन आपको याद नहीं है ना उस क्वेश्चन को बदल देना है और उसके जगह पर जो क्वेश्चन आपने सौ परसेंट तैयारी करी है, मन से करा है, कहते हैं ना फल कभी फीका नहीं होता, मतलब कि पौधे कभी फल ऐसे नहीं कि फल नहीं देता। देखो एक न एक बार पेड़ लगा दो, फल न, फल आज नहीं तो कल जरूर मिलेगा, पक्का मिलेगा। तो आपको क्या करना है, अगर आपने याद किया है कोई सा भी प्रश्न, आपने प्रैक्टिस किया है यानी सवाल निकाला है बार बार, तो गारंटी देता हूं वो प्रश्न जो है ना सही चला जाएगा। उस प्रश्न के स्थान पर आपको क्या करना है, सवाल को बदल देना है। नंबर एक क्या करना है, हमें सवाल को, सवाल को बदलना है, उस समय बदल देंगे, बदल बदलना है, ठीक है। ये चीज़ आपको समझ में आ रहा है, बदल देनी है सवाल को, सौ परसेंट हमें बदल देना है। जो प्रश्न आपने याद करा है उस प्रश्न को, सवाल को ही बदल देना, ये चीज़ समझ में आ गया। दूसरा पॉइंट, अब देखिए आपके मन में बहुत सारे सवाल आ रहा होगा, सर हमने एक सवाल बदल दिया, क्या दूसरा भी बदले? बिल्कुल भी नहीं। अगर आपको बदलना नहीं है दूसरा क्वेश्चन, क्योंकि आपने जो है ना एक सवाल तो बदल दिया, लेकिन ये बी पार्ट में यानी कि बी कॉपी जब भी भरोगे, जब आप बदल सकते हो, यानी कि बार बार दूसरे क्वेश्चन, जो भी क्वेश्चन आपने प्रैक्टिस किया है उस समय आपको क्या करना है, सौ परसेंट क्वेश्चन को बदल बदल करके कर सकते हो। गारंटी देता हूँ नाइन्टी नाइन परसेंट लाने से कोई नहीं रोक सकता है। और एक और ट्रिक, क्योंकि ये चीज़ आपको फॉलो करोगे ना तो गारंटी नाइन्टी नाइन परसेंट पक्का आएगा। देखिए फ्रेंड, पॉइंट नंबर फाइव यानी कि ट्रिक कैसे लगाए सर, तो फिर सर आपने बता तो दिया, तो जितने भी पॉइंट मैं बता रहा हूँ ये ट्रिक पर ही काम कर रहा है, ठीक है। तो ट्रिक कैसे लगाए maths में, तो maths में आपको ट्रिक कैसे लगाना है, कुछ सारे क्वेश्चन को अटेंड कर लेनी है आपको। तो सबसे पहले देखिए, सिद्ध करने वाले प्रश्न को कभी छोड़ना नहीं है, ये चीज़ ध्यान रखना। सिद्ध करने वाले प्रश्न को क्या करना है, पूरी में से पूरे ला सकते हो नंबर। अगर चार चार नंबर का प्रश्न आ रहा है ना तो चार में से चार नंबर पूरे पक्का मिलेगा। तो आपको क्या करना है, सिद्ध करना है। सिद्ध करने वाले क्वेश्चन को कभी नहीं छोड़ना और दिखाइए या दर्शाइए। इस प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं एग्जाम में, तो आपको क्या करना है, इस प्रश्न को कभी छोड़ना नहीं है। सौ परसेंट ये पूरा अप्लाई हो जाएगा, लेकिन आपको क्या करना है, लिखने का तरीका आपको पता होना चाहिए कि किस प्रकार से आप लिखोगे, तो पूरे चार में से चार नंबर आपको सिद्ध करने पर, सिद्ध करने वाले प्रश्न में मिल जाएगा। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा, जो प्रश्न याद है maths में उस प्रश्न को पहले आपको क्या करना है, कर लेनी है, लेकिन बी कॉपी जरूर लेनी है। मान लीजिए आपने ए प्लस यानी कि ए कॉपी आपने भर दिया, पूरे कॉपी आपने कंप्लीट कर दिया, तो आपको बी पार्ट लेनी है, यानी कि बी कॉपी जरूर लेनी है। बी करने के बाद आपको सी कॉपी भी जरूर लेनी है। इस प्रकार की कॉपी लेनी है क्योंकि मैथ का प्रश्न है, मैथ में आपका जो है ना चार से पाँच पेज जो है ना रफ कार्य में ही भर जाएगा, इसलिए आपको जो है ना ज़्यादा से ज़्यादा रफ कार्य भी करनी है, क्योंकि एक सवाल को जो है ना दो से तीन बार अगर जब तक सवाल सही नहीं आ रहा आंसर तब तक आप रफ कार्य करते रहना। अब देखिए A plus B plus C plus, तो ये तीन प्लस वाले कॉपी है, आपको पक्की लेनी है, क्योंकि ये तीनों आप लेते हो ना तो गारंटी है सौ परसेंट यही प्रश्न जो है ना गारंटी है नाइन्टी नाइन परसेंट आपका मैथ्स एग्जाम में पूरे पूरे फुल मार्क्स मिल जाएंगे। देखिए फ्रेंड, लास्ट पॉइंट क्या है, और भी copy A plus B plus C plus D plus E plus F G तक आपको जितनी भी कॉपी लिखनी है ना लिख सकते हो, लेकिन आपको काम क्या करना है, सभी कॉपी को लिखने का तरीका से लिखना है, क्योंकि मान लो अगर तरीका से लिखते हो ना तो पूरे में से पूरे नंबर laoge. मैंने अपने बता रहा हूँ आपको, maths में मेरा नंबर आया था 97 नंबर आया था, 97%। तो अच्छे तरीके से आप अच्छे तरीके से इसको फॉलो कर सकते हो और बट्टे में से बट्टे नंबर ला सकते हो। देखिए फ्रेंड, कॉपी लिखने का यही तरीका है, बेस्ट तरीका है। आपको क्या करना है, इस प्रश्न को बढ़िया तरीके से फॉलो करना है। जैसे इस प्रकार से प्रश्न आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, सिद्ध कीजिए कि रूट दो एक परिमेय संख्या है, इस प्रकार से आपको कॉपी लिखना है। इस साइड आपको लचकीर काट रहा है और इस साइड भी आपको लचकीर काटनी है, बट मैंने इस साइड नहीं कर रखा, आपको दोनों तरफ करनी है और बीच में आपको क्या करना है, प्रश्न उत्तर करनी है सॉल्व, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। चलिए आप देखिए नेक्स्ट पेज की ओर ले चलता हूँ और आपको स्टेप बाय स्टेप इसी प्रकार से दिखा देता हूँ। जैसे मैंने कॉपी लिख रखा है इसी प्रकार से आपको लिखने हैं, तभी जाकर के आपका 99% बन सकता है maths एग्जाम में।
गारंटी लेता हूँ। इसी प्रकार से आपको कॉपी लिखना है। चलिए आपको समझ में आ गया होगा तो इसी के साथ जो है ना वीडियो को समाप्त करता हूँ। अगर वीडियो हमारा अच्छा लगा होगा तो जल्दी से जाकर के क्या करना है, एक लाइक कर देना। देन अगर चैनल पर नया हो तो जल्दी से जाकर के सब्सक्राइब कर लेना और एक लाइक कर देना और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को शेयर कर देना, जिससे कि क्या है कि आने वाला वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को सबसे पहले मिले फ्रेंड। तो चलिए इसी के साथ वीडियो समाप्त करता हूँ। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। Thanks for watching.